ये ब्रश की सीरीज़ चल रही है, तो ZBrush में जो ब्रश हैं उनके ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं। इससे पहले दो वीडियो ब्रश के ऊपर बनाए जा चुके हैं, जिसमें हमने सिमेट्री को कवर किया है कि अगर हम इस सिमेट्री को यूज़ करेंगे ये सारे ऑप्शन, तो कैसे हम अपने ZBrush में अच्छी modelling कर सकते हैं। उससे पहले के वीडियो में ब्रश के बेसिक्स जो थे वो सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली थी, कैसे उनकी इंटेंसिटी, ये draw size, focal length, Z add क्या होता है, जी सब क्या होता है, उन सारी चीज़ों पे हमने कवर किया हुआ है। ठीक है, आज के वीडियो में हम यहाँ पर ब्रश के स्ट्रोक को कवर करेंगे। तो जो ब्रश है हमारा, ये देखिए ब्रश हमें यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक उसके नीचे हमें स्ट्रोक दिखाई देता है। तो अब इस स्ट्रोक का यूज़ हम क्या कर सकते हैं, इसका क्या बेनिफिट है, तो आज के वीडियो में हमें यही देखना है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखो अभी हमने कुछ भी नहीं किया हुआ है और अगर हम ब्रश को यहाँ पर चलाते हैं, थोड़ा सा ब्रश का साइज़ बड़ा करते हैं, ये दूसरे साइड में जो ये बन के आ रहा है ये इंटेंसिटी की वजह से बन के आ रहा है। तो अगर हमें ये नहीं चाहिए तो अपने कीबोर्ड से हम एक्स बटन को प्रेस कर सकते हैं ताकि वो ना आए। ठीक है, तो एक्चुअली में एक्स बटन क्या करता है, हमारा सिमेट्री को ऑन ऑफ करता है। फिलहाल में हम यहाँ पर डॉट का यूज़ कर रहे हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जब कोई ब्रश यहाँ पर लगा हुआ है तो ये डॉट यूज़ करता है। इससे क्या होता है कि ब्रश आप बिल्कुल फ्लो में चला रहे हो, राइट। अब देखिए इसको अंडू कर लेते हैं। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो देखिए इसके बहुत सारे मोड आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये मोड आपको बारी बारी से धीरे धीरे समझ में आएंगे। तो पहला मोड तो आपने देख लिया जो कि डिफ़ॉल्ट लगा होता है। दूसरा स्ट्रोक इस पर क्लिक करते हैं, दूसरा स्ट्रोक आ रहा है ड्रैग रिएक्ट। अगर हम इसको ऑन कर लेते हैं तो यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं हो, अभी समझ में नहीं आ रहा है बिल्कुल से, है ना। तो ड्रैग रिएक्ट कब हम यूज़ करते हैं, जब हम किसी अल्फ़ा को यूज़ करते हैं। यहाँ पर अभी मेरे पास कोई अल्फ़ा है नहीं, इससे पहले जो ये लगा हुआ था इसमें अल्फ़ा की ज़रूरत नहीं थी। तो यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट हम तब करते हैं जब अल्फ़ा हमें चाहिए होता है। तो यहाँ पर देखिए अल्फ़ा यहाँ पर बना हुआ है, इसको क्लिक कर देंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ZBrush इतने सारे अल्फ़ा बना के दे, दे रहा है। हम कोई भी अल्फ़ा को अगर यूज़ करते हैं, लेट्स कि हम ये वाला अल्फ़ा यूज़ करते हैं, तो उस डिज़ाइन को हम यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट से क्या कर सकते हैं, स्केल करके फिट करा सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर देखिए ये डिज़ाइन यहाँ डालना चाहते हैं, तो ये छोटा करना चाहते हैं या बड़ा करना चाहते हैं, ये आप अपने माउस से या रोटेट करना चाहते हैं, ये वहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये जैसे आप एक डिज़ाइन को यहाँ पर स्केल करके फिट कर रहे हैं, तो ये देखिए हमने फिट कर दिया। ठीक है, बैक साइड में चलते हैं। यहाँ पर हम चाहते हैं यहाँ पर कुछ दूसरा डिज़ाइन बन जाए, तो अल्फ़ा जब भी आप यूज़ करोगे तो आपको ड्रैग रिएक्ट पे लगाना है, ये याद रखना। तो आप फिर से यहाँ पर क्लिक करेंगे, हम चाहते हैं यहाँ पर कुछ और डिज़ाइन बन जाए, कुछ स्क्रैचेस से बन जाए या फिर कुछ ये फ्लावर टाइप की डिज़ाइन है ये बन जाए। तो देखिए यहाँ पर हम अभी चलाएंगे तो इस तरह से ये बन के आ रहा है ओवरऑल पूरे पे।
तो आपको अगर ये चीज़ यहाँ पर करना है पर दोनों साइड में चाहिए, तो लास्ट क्लास में हमने सिमेट्री पढ़ा था, तो वही सिमेट्री आपको ऑन करनी पड़ेगी अगर दोनों साइड में चाहिए। तो एक्सप्रेस कर देंगे, ये सिमेट्री आ गई। साइज छोटा बड़ा ब्रश का जो भी करना है, और जहाँ से भी आप क्लिक करोगे और क्लिक करके छोड़ना नहीं है, आपको ड्रैग करना है। तो देखिए कितना बड़ा साइज आपको चाहिए, ये ये उतना बड़ा साइज बना के आपको देगा, आपको जितना भी बड़ा चाहिए। देखिए यहाँ पर सिंपल है बिल्कुल से, ठीक है। तो ये ड्रैग रिएक्ट होता है। हम कब यूज़ करते हैं, जब हम अल्फ़ा यूज़ करेंगे, और अल्फ़ा यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको मिलेंगे। तो अल्फ़ा की आगे भी क्लास होनी है, ठीक है, अभी ओवरव्यू चल रहा है। आप यहाँ से कुछ भी और डिसाइड कर सकते हैं कि हमको यहाँ पर और क्या चाहिए होगा। यहाँ पर देखिए ये कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, आप इनके ऊपर भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि इनके ऊपर यूज़ नहीं कर सकते, आप इनके ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये, तो जैसे भी आप ये सिमेट्री के साथ यूज़ कर रहे हैं, अगर आप सिमेट्री ऑफ कर देते हैं तो सिमेट्री आपको नहीं मिलेगी, फिर इंडिविजुअली मिलेगा। ये देखिए, तो ये डिज़ाइन आपका स्कल्प्ट हो रहा है सिंपल। थोड़ा सा पीछे चल सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर भी हमें करना था दोनों साइड में सिमेट्री ऑन करना पड़ेगा आपको उसके लिए। और ये, ये देखिए बढ़िया डिज़ाइन। आपको स्क्रैचेस डालने हैं साइड में, तो आप अल्फ़ा में ही जाएंगे, यहाँ पर आपको स्क्रैचेस के कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। ये, ये देखिए स्क्रैचेस, आप इनके थ्रू यहाँ स्क्रैचेस ऐड कर सकते हैं। तो चलते हैं, क्लिक करते हैं, अल्फ़ा ये आ गया, ड्रैग रिएक्ट लगा हुआ है स्ट्रोक में, हम यहाँ पर स्क्रैचेस डाल सकते हैं थोड़े से। अब ये स्क्रैचेस आप देख रहे हो कि काफ़ी बढ़े हुए उठे हुए आ रहे हैं, तो आप क्या करोगे, ब्रश चलाने से पहले ये इंटेंसिटी ब्रश की डाउन कर दोगे। ये इंटेंसिटीज क्या होता है, ब्रश उतना ज़्यादा आता है। देखिए अब उतने ज़्यादा उठ के नहीं आ रहा है। आपको लगता है कि इसको अपोजिट करना है तो आप कंट्रोल बटन आल्ट बटन को प्रेस करेंगे और फिर से चलाएंगे। इस बारी वो स्क्रैचेस नीचे पुश होकर के आएंगे, उठ के नहीं आएंगे। देखिए नीचे दबे हुए आ रहे हैं। तो आल्ट से क्या होता है, ब्रश रिवर्स हो जाता है। तो हमने यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट को अच्छे से देख लिया, ठीक है। यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट के अलावा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डॉट्स लगा, अगर डॉट को यूज़ करेंगे और यहाँ अल्फ़ा यूज़ हो रहा है तो देखिए ये पूरे ऑब्जेक्ट के ऊपर यही अल्फ़ा चल रहा होगा, ठीक है। साइज़ थोड़ा सा बड़ा करते हैं, यहाँ पर हम मॉडल को भी चेंज कर देते हैं ताकि और आपको अच्छे से समझ में आए। साइज़ थोड़ा सा बड़ा करेंगे, ये देखिए जब इसको चलाएंगे ना ऐसे करके तो पूरा, अब देखो यहाँ इफेक्ट नहीं दिखाई दे रहा है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? क्योंकि इसमें डिवीज़न कम है। हम कंट्रोल डी से इसके डिवीज़न को बढ़ा सकते हैं। ओके, शिफ्ट एफ, अब चलाते हैं इसको, तो अब ये देखिए ऐसा कुछ शेप आ रहा है।
ठीक है, ये हमने ड्रैग रिएक्ट के साथ नहीं चलाया, ये हमने डॉट के साथ चलाया, याद रखना। ड्रैग रिएक्ट के साथ अगर हम इसको चलाएंगे तो फिर वो कुछ इस टाइप से बनेगा। देखिए यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट आपको स्केल का ऑप्शन देता है, छोटा बड़ा करने का ऑप्शन। सिमेट्री को ऑफ कर दीजिए, ये देखिए छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, ये देखिए। ठीक है, तो ये स्ट्रोक आपको डॉट समझ में आ गया। अल्फा हम दोनों के साथ यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पर ड्रैग रेट या फ्री हैंड का एक ऑप्शन आ रहा है। ये फ्री हैंड का ऑप्शन और डॉट्स का ऑप्शन लगभग लगभग बराबर है। इन दोनों में जो डिफरेंस है वो आगे चल के हम कवर करेंगे कि कितना डिफरेंस है। नेक्स्ट हमारे पास में आ रहा है कलर स्प्रे का। ये कलर स्प्रे का ऑप्शन आता है। कलर स्प्रे का मतलब यहाँ पर जो जो भी दो कलर आपने बना रखे हैं उनके अकॉर्डिंग ये क्या करेगा, पूरे में ये ऐसे ऐसे फैला देगा। देखिए आपको लग रहा है कि पूरे सरफेस के ऊपर क्या है, ये अल्फ़ा हटा दो, अभी यहाँ पर अल्फ़ा ऑफ कर दो, इसको हटाना है ना अल्फ़ा, आप क्लिक करो यहाँ पर ऑफ कर दो, अल्फ़ा नहीं मिलेगा। आप फिर से चला सकते हैं। तो ये देखिए ये इस तरह से ये बिल्कुल नॉइजी इफेक्ट आ रहा है। नॉइजी इफेक्ट कैसे आ रहा है कि जहाँ पर देखिए कुछ ग्रे हैं, कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं, कुछ वाइट हैं, तो उसी हिसाब से ये सरफेस को अप एंड डाउन कर रहा है। थोड़ा सा साइज़ हम और बड़ा कर लेते हैं, फिर से चलाते हैं। ये देखिए अब तो बड़े बड़े साइज बन रहे हैं। ब्रश का साइज़ और छोटा करते हैं और फिर चलाते हैं। तो ये देखिए तो नॉइजी इफेक्ट आ रहा है, कहीं पर छोटे कहीं पर बड़े, इसी के अकॉर्डिंग। हम यहाँ पर फिर से चेंज कर लेते हैं। ये देखिए स्प्रे का ऑप्शन आ रहा है, सेम ऑप्शन है, बस ये स्प्रे का ऑप्शन क्या करेगा, थोड़े से कम वेरिएशन आपको मिलेंगे इसमें यहाँ पर। तो ये तब हम यूज़ करते हैं जब हमारे पास में एक से ज़्यादा यहाँ पर कलर अवेलेबल हो। हमने कोई कलर अभी एक कलर हम यहाँ पर रेड कलर ले लेते हैं और ब्लैक कलर में हम ग्रीन कलर लेते हैं। देखिए दो कलर आ गया। अब यहाँ पर स्प्रे, कलर स्प्रे को यूज़ करेंगे तो क्या करेगा, ये इन दोनों कलर की इंटेंसिटी को यूज़ करेगा और अप एंड डाउन करेगा सरफेस को। देखिए ऐसा लग रहा है सरफेस बिल्कुल चिकनी नहीं है, ये अप एंड डाउन, तो ये इसके अकॉर्डिंग कर रहा है। अब ब्रश का साइज जितना भी बड़ा छोटा करोगे ये उसके अकॉर्डिंग ही लेगा। नेक्स्ट आ रहा है drag react, drag dot. Drag dot का मतलब होता है जो भी यहाँ पर है उसको आप ड्रैग करके कहीं पर भी फिट कर सकते हो। जैसे हम इसके साथ भी अल्फ़ा यूज़ करते हैं एंड ये फ्लावर जो लास्ट टाइम यूज़ किया था उसी को यूज़ कर रहे हैं। साइज़ थोड़ा सा बड़ा करते हैं। अब देखना यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं, जैसे ही क्लिक करेंगे वो वहाँ पर कोई डिज़ाइन नहीं बन रहा है ऐसे, वो वहाँ से डिज़ाइन मूव होता जा रहा है और जहाँ आप छोड़ दोगे वो वहीं पर प्लेस हो जाएगा। इंटेंसिटी यू प्रेस करके थोड़ी सी ब्रश की इंटेंसिटी बढ़ाते हैं ताकि सरफेस थोड़ी सी बाहर आए। ये देखिए ये यहाँ पर अब अल्फ़ा जो है वो अल्फ़ा अब हमारे पोजिशनल वैल्यू पे सेट हो जाएगी जहाँ पर हम उसको छोड़ेंगे। ये देखिए आप आल्ट के साथ कर दो तो अल्फ़ा नीचे की तरफ जा रहा है, देखिए पुश होकर के आ रहा है, ये सरफेस अंदर घुसी हुई है, ये सरफेस ऊपर उठी हुई है क्योंकि हमने आल्ट प्रेस किया है, अपोजिट कर दिया है ब्रश को। ये जो भी यहाँ पर डिज़ाइन होगा, यहाँ पर लेट्स की हम एक डिज़ाइन और चेंज कर देते हैं। हमारे पास में आ, ये डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन को अब हम प्लेस कर सकते हैं कहाँ पर हमें लगाना है। देखिए ये हमारे हाथ में, यहाँ पर छोड़ दो, डिज़ाइन बन गया हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर जो भी होगा इसको हम कहीं पर फिक्स करना चाहते हैं, ये यहाँ पर फिक्स हो जाए या इसके चारों तरफ फिक्स हो जाए, यह काफ़ी छोटा आ रहा है, साइज बड़ा करो इसका। अब फिक्स करते हैं, ये यहाँ पर फिक्स होना चाहिए, देखिए फिक्स हो गया। तो ड्रैग डॉट से क्या कर सकते हैं, जो भी अल्फ़ा वैल्यू लेगी वही डिज़ाइन, वही डिज़ाइन हम क्या कर सकते हैं अपने मॉडल के ऊपर कहीं पर भी प्लेस करा सकते हैं ड्रैग करके। उससे बाद ये कलर स्प्रे, ये अपनी सरफेस को थोड़ा सा नॉइजी लुक देने की कोशिश करता है। फ्री हैंड और डॉट्स लगभग लगभग बराबर हैं, है ना। जैसे जैसे आप चलाओगे हाथ से माउस पॉइंटर वैसे वैसे ये डिज़ाइन बनाता जाएगा। ड्रैग क्रिएट कर क्या करेगा, जो भी अल्फ़ा का डिज़ाइन है उसका साइज़ वो छोटा बड़ा करेगा। अगर आपने यहाँ पर ड्रैग रिएक्ट पे लगाया हुआ, देखिए छोटा ये बड़ा, ठीक है, जितना बड़ा छोटा चाहिए आप वहाँ पर फिट कर सकते हो। तो आपने यहाँ पर स्ट्रोक को देख लिए, सारे स्ट्रोक, ठीक है। अब इस स्ट्रोक को आप अप्लाई भी कर सकते हो अपने मॉडल के ऊपर, जैसे यहाँ पर हमने इस मॉडल के ऊपर उसको अप्लाई किया। तो आप यहाँ पर देखिए ये हिस्ट्री, यहाँ से इसकी ख़त्म कर दीजिए हिस्ट्री। अब ये स्ट्रोक आपको इसके ऊपर अप्लाई करना है, साइज़ छोटा करिए और यहाँ से सिमेट्री ऑन करिए और यहाँ पर जो भी साइज़ आ रहा है उस साइज़ को आप यहाँ पर ड्रैग क्रिएट करके फिट कर सकते हैं। देखिए इस तरह से आप यहाँ पर ड्रैग डॉट कर सकते हैं और अल्फ़ा का डिज़ाइन आप जो भी यहाँ पर आ, लेना चाहो, लेट्स की ये ये कुछ स्क्रैचेस से हैं तो हम यहाँ पर थोड़ा सा साइज़ छोटा करेंगे, स्क्रैचेस को ऐसे मूव कराएंगे। यहाँ पर देखिए हमारे पास डिवीज़न कम पड़ रहे हैं तो हम कंट्रोल डी से डिवीज़न बढ़ा लेंगे ताकि स्क्रैचेस हमें साफ साफ दिखाई दे। देखिए छोटे से स्क्रैच हैं, हम साइज़ बढ़ा कर लेंगे, स्क्रैचेस थोड़े से बड़े हो जाएंगे। और ये स्क्रैच जहाँ पर भी आपको रखना है वहाँ पर आप रख सकते हो। तो हम लेट्स की यहाँ पर साइड में स्क्रैच दिखाना चाहते हैं तो हम साइड में दिखा सकते हैं। आप अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पर चलते हैं, ये डॉट्स आ रहे हैं, ये कलर स्प्रे, कलर स्प्रे से हम क्या करेंगे, सरफेस को थोड़ा सा अप डाउन करके दिखा सकते हैं यहाँ पर।
ये देखिए इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा आ रही है इसमें, तो हमें छोटी करनी है। आप देख सकते हैं आप तो ये सरफेस देख रहे हैं आप कैसी आ रही है। ये थोड़ा सा यहाँ पर भी इस जगह पर, तो ये थोड़ा सा रियलिज्म लुक आ रहा है, ये देख सकते हैं जी। तो आपने यहाँ पर ब्रश के स्ट्रोक को सीख लिया, आप ब्रश में एक स्टेप और आगे बढ़ गए हैं, ठीक है। तो स्ट्रोक किस तरह से यूज़ करते हैं और अल्फ़ा से हम किस तरह से डिज़ाइन निकालते हैं और दोनों ये ऑप्शन कैसे हम यूज़ करते हैं, साथ में सिमेट्री का क्या यूज़ है, तो हमने ये सारी चीज़ें आज कवर कर ली हैं। हम अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you.